हेलो एवरीवन, स्वागत है SBSV Academy के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण topic active and passive satellite और apogee and perigee के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
तो दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं passive satellite के बारे में कि निष्क्रिय उपग्रह क्या है। इस प्रकार का उपग्रह एक निष्क्रिय परावर्तक की प्रतिकार करता है। इन उपग्रहों में सिग्नल को एम्पलीफाई नहीं किया जा सकता क्योंकि इनमें एम्पलीफिकेशन हेतु कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं होती है। दोस्तों, जो passive satellite होता है वह एक पैसिव रिफ्लेक्टर की तरह कार्य करता है। और दोस्तों, जो passive satellite होते हैं उनमें सिग्नल को भी एम्पलीफाई नहीं किया जा सकता है क्योंकि इनमें एम्पलीफिकेशन हेतु कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं होती है। इसीलिए जो passive satellite होते हैं उनमें हम सिग्नल को एम्पलीफाई नहीं कर सकते हैं। ग्राउंड ट्रांसमिटिंग सिस्टम इस परावर्तक की दिशा में पावर ट्रांसमिट करता है। परावर्तक इस पावर का परावर्तन करके इसे पुनः रेडिएट करता है। इन उपग्रहों की संचार क्षमता कम होती है। और दोस्तों, जो passive satellite में ग्राउंड ट्रांसमिटिंग सिस्टम होता है वह रिफ्लेक्टर की डायरेक्शन में पावर को ट्रांसमिट करता है और जो रिफ्लेक्टर होता है वह इस पावर का परावर्तन करके इसे पुनः रेडिएट करता है। और दोस्तों, जो passive satellite होती हैं उनकी जो संचार क्षमता होती है वह कम होती है। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं active satellite के बारे में कि सक्रिय उपग्रह क्या है। सक्रिय उपग्रहों में सिग्नल के एम्पलीफिकेशन हेतु इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लगी होती है। यह उपग्रह सिग्नल का एम्पलीफिकेशन करने के पश्चात उन्हें पुनः पृथ्वी की ओर ट्रांसमिट करते हैं। दोस्तों, जो active satellite होती है उनमें सिग्नल का एम्पलीफिकेशन किया जाता है क्योंकि जो active satellite होती हैं उनमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लगी होती है, इसीलिए जो सिग्नल का एम्पलीफिकेशन होता है वह किया जाता है। सिग्नल का एम्पलीफिकेशन के पश्चात उन्हें पृथ्वी की ओर पुनः ट्रांसमिट कर दिया जाता है। सक्रिय उपग्रहों में उच्च क्वालिटी के कैमरे, microwave स्कैनर, प्रवर्धक, प्रोसेसर इत्यादि होते हैं। यह युक्तियाँ सौर ऊर्जा में चालित होती हैं। इन सभी युक्तियों को पृथ्वी से कंट्रोल किया जा सकता है। और दोस्तों, जो passive satellite होते हैं उनमें उच्च क्वालिटी के कैमरे, microwave स्कैनर, एम्पलीफायर, प्रोसेसर इत्यादि होते हैं। active satellite में जो भी डिवाइसेस लगी होती हैं उनको सौर ऊर्जा द्वारा ऑपरेट किया जा सकता है। और दोस्तों, इन डिवाइसेस को पृथ्वी से भी कंट्रोल किया जा सकता है। और दोस्तों, भारत ने इस प्रकार की कई सैटेलाइट लॉन्च की हैं, जैसे कि I R S one A, I R S one B, I R S one C और I R S one D आदि।
दोस्तों, अब हम देख लेते हैं difference between passive satellite and active satellite कि active satellite और passive satellite के बीच क्या अंतर होता है। यह केवल परावर्तक की भांति कार्य करती है, इनमें सिग्नल के परावर्धन हेतु इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ नहीं होती हैं। दोस्तों, जो passive satellite होती हैं वह केवल रिफ्लेक्टर की भांति कार्य करती है और इनमें जो सिग्नल का एम्पलीफिकेशन होता है वह नहीं होता है क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस नहीं होती हैं। और दोस्तों, जो active satellite होती है उसमें क्या होता है, इन ग्रहों में सिग्नल के एम्पलीफिकेशन हेतु इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ होती हैं। तो जो active satellite होती हैं उनमें सिग्नल के एम्पलीफिकेशन हेतु इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का यूज किया जाता है। इनका कार्य केवल रिसीव किए गए सिग्नल का वापस पृथ्वी पर परावर्तन करना होता है। दोस्तों, जो passive satellite होती हैं उनका जो कार्य होता है वह केवल रिसीव किए गए सिग्नल का वापस पृथ्वी पर रिफ्लेक्शन करना होता है। यह उपग्रह रिसीव किए गए सिग्नल की प्रोसेसिंग करते हैं, प्रवर्धन करते हैं, आवृत्ति शिफ्टिंग करते हैं, तत्पश्चात इन सिग्नलों को पृथ्वी की ओर पुनः ट्रांसमिट किया जाता है। इसके लिए इन उपग्रहों में कई युक्तियाँ जैसे कि कैमरा, microwave स्कैनर, एम्पलीफायर इत्यादि होते हैं। और दोस्तों, जो active satellite होते हैं वह सिग्नल की प्रोसेसिंग, एम्पलीफिकेशन तथा आवृत्ति शिफ्टिंग करते हैं और इसके बाद इन सिग्नलों को पृथ्वी की ओर पुनः ट्रांसमिट कर देते हैं। इसके लिए जो active satellite होते हैं उनमें कई डिवाइसेस का यूज किया जाता है जैसे कि कैमरा, microwave स्कैनर, एम्पलीफायर इत्यादि। इन उपग्रहों द्वारा ग्राउंड पर स्थित रिसीविंग स्टेशनों की ओर विकिरित पावर बहुत कम होती है, अतः इनकी संचार क्षमता कम होती है। दोस्तों, जो passive satellite होते हैं उनके द्वारा ग्राउंड पर स्थित रिसीविंग स्टेशनों की ओर रेडिएटेड पावर जो होती है वह बहुत कम होती है, इसीलिए इनकी जो संचार क्षमता होती है वह भी बहुत कम होती है। इन उपग्रहों द्वारा ग्राउंड पर स्थित रिसीविंग स्टेशनों की ओर रेडिएट पावर अपेक्षाकृत अधिक होती है, अतः इनकी संचार क्षमता अधिक होती है। और दोस्तों, जो active satellite होते हैं उनके द्वारा ग्राउंड पर स्थित रिसीविंग स्टेशनों की ओर रेडिएट पावर अपेक्षाकृत बहुत अधिक होती है, इसीलिए इनकी जो कम्युनिकेशन कैपेबिलिटी होती है वह अधिक होती है। पुराने सैटेलाइट सिस्टम जैसे ई सी एच ओ निष्क्रिय उपग्रह थे और दोस्तों जो ई सी एच ओ satellite था वह एक passive satellite था। आधुनिक संचार उपग्रह सक्रिय उपग्रह होते हैं और दोस्तों जो मॉडर्न सैटेलाइट होते हैं वह active satellite होते हैं, जैसे कि I R S one A, I R S one B इत्यादि।
तो दोस्तों अब हम देखेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक Apogee And perigee के बारे में कि apogee और perigee क्या होता है। दोस्तों apogee और perigee को हम एक फिगर के माध्यम से समझेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि Apogee And perigee क्या होता है।
दोस्तों अब हम इस फिगर के माध्यम से समझेंगे कि apogee and perigee क्या होता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं apogee के बारे में। दोस्तों इसमें क्या होता है, सैटेलाइट कक्षा का वह बिंदु जो कि पृथ्वी के केंद्र से अधिकतम दूरी पर स्थित होता है उसे हम apogee कहते हैं। जैसा कि दोस्तों आप फिगर में भी देख सकते हैं कि जो बिंदु पृथ्वी के केंद्र से अधिकतम दूरी पर होता है उसको हम apogee के नाम से जानते हैं। और दोस्तों perigee में क्या होता है, इसमें सैटेलाइट कक्षा का वह बिंदु जो पृथ्वी के केंद्र से न्यूनतम दूरी पर होता है उसे perigee के नाम से जाना जाता है। जैसा कि आप फिगर से देख सकते हैं कि जो बिंदु पृथ्वी के न्यूनतम दूरी पर होता है उसे हम perigee कहते हैं। और दोस्तों जो apogee and perigee होता है उसमें हम पृथ्वी तथा चंद्रमा के बीच की दूरी को मापते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको apogee and perigee के बारे में समझ में आया होगा।
तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।